Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे बहुत ही सुंदर सा और यूनिक सा knitting पैटर्न। इस design को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, gents half sweater, full sweater में, बच्चों के sweater में। तो देखिए फ्रंट साइड से ये इस तरह से दिखता है और बैक साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो इस design को बनाने के लिए जो स्टिचेज चाहिए होंगे वो ट्वेल्व के मल्टीपल से होंगे, प्लस थ्री फंदे एक्स्ट्रा होंगे। और ये जो design है टोटल एटीन रॉ का design है। तो चलिए फैन बनाते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने ट्वेंटी सेवन फंदे लिए हैं, ट्वेंटी फोर फंदे ट्वेल्व के मल्टीपल से लिए हैं, प्लस एक फंदा एक्स्ट्रा लिया है और दो फंदे एज स्टिच के होंगे। और बेस देने के लिए टू रॉ उल्टे फंदों के साथ निकाली है। तो चलिए बनाते हैं। इसकी फर्स्ट रॉ है और राइट साइड है। एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, धागा आगे करेंगे, फाइव फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर फाइव, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने फाइव फंदे उल्टे बनाए, टू फोर फाइव, तीन फंदे सीधे, टू थ्री फोर फंदे उल्टे, टू फोर। ये ट्वेल्व फंदों का पैटर्न है। ये देखिए two four six eight ten twelve. फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। तो फिर से देखिए फाइव फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर फाइव, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक हमने दो पैटर्न कंप्लीट किए हैं। लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा उल्टा एज स्टिच सीधा बुन लेंगे। फर्स्ट रॉ कंप्लीट हो गई है, सेकंड रॉ है रॉन्ग साइड। इस रॉ में सभी फंदे उल्टे उल्टे बुनकर कंप्लीट करेंगे सेकंड रॉ, और सभी रॉन्ग साइड रॉज हम उल्टे फंदों के साथ ही बनाएंगे।
एज स्टिच भी उल्टा ही बना लेंगे। सेकेंड रो कंप्लीट हो गई है, थर्ड रो है और राइट साइड है। एज स्टिच स्लिप करेंगे, धागा आगे करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, धागा पीछे करेंगे और एक फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे। अब नेक्स्ट तीन फंदे हम रैप करेंगे, इसको हम दो बार रैप करेंगे। तो देखिए धागा आगे लेकर आएंगे और तीनों फंदे राइट नीडल पर शिफ्ट करेंगे, धागे को आगे ही रखेंगे। ये देखिए धागे को आगे ही रखेंगे, तीनों फंदे राइट नीडल पर शिफ्ट करेंगे। हम धागे को पीछे लेकर जाएंगे। अब तीनों फंदे फिर से लेफ्ट नीडल पर वापस लेकर जाएंगे, फिर से धागा आगे लेकर आएंगे। ये देखिए एक बार हमने रैप किया, फिर से इसको एक बार और रैप करेंगे, तीनों फंदे फिर से राइट नीडल पर लेकर जाएंगे, धागा पीछे लेकर जाएंगे और फिर से तीनों फंदे लेफ्ट नीडल पर लेकर जाएंगे। तो यहाँ पर हमने ये दो बार इन तीन फंदों को रैप किया है। अब एक फंदा जो स्लिप किया था उसको भी हम लेफ्ट नीडल पर शिफ्ट करेंगे, धागे को पीछे ही रखेंगे और आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा जाई डालेंगे, एक फंदा ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने फोर फंदे उल्टे बनाए, टू फोर, फिर हमने एक फंदा स्लिप किया और दो बार तीन फंदों को हमने रैप किया है। उसके बाद हमने दो फंदों का एक फंदा बनाया, फिर जाई डाली, एक फंदा सीधा जाई डाली, दो फंदों का एक फंदा बनाया, तीन फंदे उल्टे बनाए, टू थ्री। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। तो फिर से देखिए फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, धागा पीछे लेकर जाएंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, धागा आगे लाएंगे, तीन फंदे दो बार रैप करेंगे। तो इसको राइट नीडल पर शिफ्ट करेंगे, तीन फंदों को धागा पीछे लेकर जाएंगे, फिर से तीन फंदे लेफ्ट नीडल पर वापस लेकर जाएंगे, धागा आगे लाएंगे, एक बार हमने रैप कर लिया, फिर से रैप करेंगे एक बार और तीनों फंदे राइट नीडल पर शिफ्ट करेंगे, धागा पीछे लेकर जाएंगे और फिर से तीनों फंदे वापस लेफ्ट नीडल पर लेकर आएंगे। तो हमने यहाँ पर दो बार इसको रैप किया है। अब स्लिप किया हुआ फंदा भी वापस लेफ्ट नीडल पर लेकर जाएंगे। अब आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, धागा पीछे ही रखेंगे, फिर जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, एक फंदा ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे और तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक हमने दो पैटर्न कंप्लीट किए हैं। लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा उल्टा ऐसे सीधा बना लेंगे। थर्ड रॉ कंप्लीट हो गई है। फोर्थ रॉ है रॉन्ग साइड, उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। Row five right side, as slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, जाई डालेंगे, एक फंदा ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने तीन फंदे उल्टे बनाए, टू थ्री, दो फंदों के एक फंदा, जाई डाली, तीन फंदे सीधे, टू थ्री, जाई डाली, दो फंदों का एक फंदा, दो फंदे उल्टे बनाए। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, जाई डालेंगे, एक फंदा ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, और लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा उल्टा ऐसे सीधा बुन लेंगे। फिफ्थ रॉ कंप्लीट हो गई है। सिक्स रॉ है रॉन्ग साइड, उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। Row seven right side, as slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, दो बार जाई डालेंगे, वन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डालेंगे, टू, एक फंदा सीधा। अब दो बार जाई डालेंगे, दो फंदों का एक, एक फंदा बैक लूप से बनाएंगे, जाई डालेंगे, एक फंदा ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, वन, जाई डालेंगे, एक फंदा ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, टू, एक फंदा उल्टा बना लेंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे उल्टे बनाए, दो फंदों का एक फंदा, जाई डाली, वन, दो फंदों का एक फंदा, जाई डाली, टू, एक फंदा सीधा, फिर जाई डाली, दो फंदों का एक फंदा, वन, जाई डाली, दो फंदों के एक फंदा, टू, एक फंदा उल्टा बनाया। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे तो फिर से देखिए दो फंदे उल्टे बनाएंगे, वन, टू, दो बार आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे वन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे टू, एक फंदा सीधा, दो बार जाई डालेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, वन, जाई डालेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, टू, एक फंदा उल्टा, लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा उल्टा एज सीधा बना लेंगे। सेवन रॉ कंप्लीट हो गई है, एट रॉ है रॉन्ग साइड, उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। Row nine right side as slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, दो बार आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे वन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डालेंगे टू, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, दो बार जाई डालेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, वन, जाई डालेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, टू। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने एक फंदा उल्टा बनाया, दो फंदों के एक फंदा, जाई डाल वन, दो फंदों के एक फंदा, जाई डाल टू, तीन फंदे सीधे, टू थ्री, जाई डाल दो फंदों के एक फंदा, वन, जाई डाली, दो फंदों का एक फंदा, टू। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे तो फिर से देखिए धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा, दो बार आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे वन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डालेंगे टू, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, अब दो बार जाई डालेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, वन, जाई डालेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, टू, लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा उल्टा, एज स्टिच सीधा बुन लेंगे। नाइन रॉ कंप्लीट हो गई है, टेन रॉ है रॉन्ग साइड, उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। Row eleven right side, as slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, दो बार आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, वन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डालेंगे टू, एक फंदा सीधा, अब दो बार जाई डालेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, वन, जाई डालेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, टू, एक फंदा सीधा, ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने एक फंदा उल्टा बनाया, एक फंदा सीधा, दो फंदों का एक फंदा जेड एल वन, एक दो फंदों का एक फंदा जेड एल टू, एक फंदा सीधा जेड एल ई, दो फंदों का एक फंदा वन, जेड एल दो फंदों का एक फंदा टू, एक फंदा सीधा बनाया। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे तो देखिए फिर से धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, दो बार आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे वन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे टू, एक फंदा सीधा, दो बार जाई डालेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे वन, जाई डालेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे टू, एक फंदा सीधा, लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा उल्टा, ऐसे सीधा बना लेंगे। रॉ इलेवन कंप्लीट हो गई है। रॉ ट्वेल्व रॉन्ग साइड उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। Row thirteen right side S T slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, नाइन फंदे सीधे, one two three four five six seven eight nine, एक फंदा उल्टा। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे उल्टे बनाए, नाइन फंदे सीधे, two four six eight nine, एक फंदा उल्टा बनाया। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे तो फिर से देखिए दो फंदे उल्टे, वन टू, नाइन फंदे सीधे, one two three four five six seven eight nine, एक फंदा उल्टा, लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा उल्टा, ऐसे सीधा बना लेंगे। रॉ थर्टीन कंप्लीट हो गई है। रॉ फोर्टीन रॉन्ग साइड उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। Row fifteen right side S T slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, सेवन फंदे सीधे, one two three four five six seven, दो फंदे उल्टे, वन टू। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने तीन फंदे उल्टे बनाए, टू थ्री सेवन फंदे सीधे, टू फोर सिक्स सेवन, दो फंदे उल्टे। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री सेवन फंदे सीधे, one two three four five six seven, दो फंदे उल्टे, वन टू, लास्ट में एक फंदा उल्टा, ऐसे सीधा बना लेंगे। रॉ फिफ्टीन कंप्लीट हो गई है। रॉ सिक्सटीन रॉन्ग साइड उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। Row seventeen right side ऐसे स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, फोर फंदे उल्टे, One, two, three, four, five फंदे सीधे। One, two, three, four, five, तीन फंदे उल्टे। वन, टू, थ्री। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने फोर फंदे उल्टे बनाए। टू, फोर, फाइव फंदे सीधे, टू, फोर, फाइव, तीन फंदे उल्टे, टू, थ्री। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, फोर फंदे उल्टे, one, two, three, four, five फंदे सीधे, one, two, three, four, five, तीन फंदे उल्टे, वन, टू, थ्री। लास्ट में एक फंदा उल्टा ऐसे सीधा बना लेंगे। रॉ सेवनटीन कंप्लीट हो गई है। रॉ एटीन रॉन्ग साइड उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। रॉ एटीन कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रॉ से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए कैसे करेंगे। First row right side as it slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। फाइव फंदे उल्टे, वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, तीन फंदे सीधे, वन, टू, थ्री, फोर फंदे उल्टे, वन, टू, थ्री, फोर। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने फाइव फंदे उल्टे बनाए, टू, फोर, फाइव, तीन फंदे सीधे, टू, थ्री, फोर फंदे उल्टे, टू, थ्री। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, फाइव फंदे उल्टे, वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, तीन फंदे सीधे, वन, टू, थ्री, फोर फंदे उल्टे, वन, टू, थ्री, फोर, लास्ट में एक फंदा उल्टा ऐसे सीधा बना लेंगे। ये देखिए फिर से हमारा पैटर्न फर्स्ट रॉ से स्टार्ट हो गया है। ऐसे ही बार बार हम इसकी वन टू एटीन रॉ रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर ये देखिए इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं ऐसी ही और नई नई वीडियो के साथ। Till then bye bye friend.